हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को bihari media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार बोर्ड ने जारी किया कक्षा बारहवीं का रिजल्ट। पिछले साल की तुलना में दो दशमलव चार फीसदी गिरा रिजल्ट।
रिजल्ट।
बिहार बोर्ड बारहवीं परीक्षा के नतीजे शुक्रवार को जारी कर दिए गए। इस बार इंटर, आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों में कुल अठहत्तर दशमलव चार फीसदी छात्र सफल हुए, जो कि पिछले साल की तुलना में दो दशमलव चार फीसदी कम रहा। दो हज़ार बीस में बिहार बोर्ड इंटर का रिजल्ट अस्सी दशमलव चौवालीस फीसदी रहा, जो अब तक का सर्वाधिक है। वहीं दो हज़ार उन्नीस में इंटर में कुल नवासी दशमलव छिहत्तर फीसदी विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए थे। दो हज़ार सत्रह के बाद बोर्ड परीक्षा कार्यक्रम में कई बदलाव के बाद जिस तरह से लगातार बिहार बोर्ड का रिजल्ट बढ़ रहा था, उससे उम्मीद थी कि इस बार भी यह अस्सी फीसदी को पार कर जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। नालंदा की सोनाली बनी साइंस में बिहार टॉपर, ठेले पर घूम घूम कर खाने पीने का सामान बेचते हैं पिता।
ता।
शुक्रवार को बिहार बोर्ड के इंटर का रिजल्ट आ गया। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बारहवीं का रिजल्ट जारी किया गया। इस बार आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों संकाय में लड़कियों ने बारी माजी है। नालंदा जिला के बिहार शरीफ में रहने वाले चुन्नी लाल का बेटी सोनाली ने पूरे बिहार में साइंस संकाय में टॉप किया है। इनके पिता चुन्नी लाल शहर में ठेले पर घूम घूम कर खाने पीने का सामान बेचते हैं। बेटी के टॉप करने से पूरे परिवार में खुशी का लहर है।
आप।
आपको बता दें कि सोनाली ने पूरे राज्य में पाँच सौ में चार सौ इकहत्तर अंक लाकर साइंस संकाय में टॉप किया है। औरंगाबाद की सुगंधा बनी कॉमर्स की स्टेट टॉपर, घर से रोज पंद्रह किलोमीटर दूर जाती थी कोचिंग, सीए बनने का सपना। जी हाँ, बिहार के औरंगाबाद के रहने वाली सुगंधा कुमारी कॉमर्स संकाय में स्टेट टॉपर बनी है।
ना।
सुगंधा के संघर्ष की कहानी ऐसी है कि वह रोज अपने घर से पंद्रह किलोमीटर कोचिंग पढ़ने जाती थी। बहुत ही कठिनाई से पढ़ाई कर सुगंधा पूरे बिहार में टॉप की है। बिहार इंटरमीडिएट के परीक्षा में इस बार बेटियों का ही दबदबा है। औरंगाबाद जिले के ओबरा प्रखंड मुख्यालय से सटे बेल रोड के रहने वाली सुगंधा कुमारी ने कॉमर्स में टॉप किया है। सुगंधा ने देश भर में अपने पिता सुनील कुमार गुप्ता का नाम रोशन किया है, जो पेशे से व्यवसायी है। सुगंधा के पिता सीमेंट का व्यापार करते हैं। स्टेट टॉपर बनी सुगंधा कुमारी ने बताया कि वह चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहती है। उसने कहा कि वह प्रत्येक दिन आठ से दस घंटे पढ़ाई करती थी और उसे विश्वास था कि उसका प्रदर्शन बेहतर होगा। आपको बता दें कि सुगंधा ने पाँच सौ में चार सौ इकहत्तर अंक प्राप्त करके पूरे राज्य में टॉप किया है।
खगड़िया के मधु भारती और जमुई के कैलाश कुमार संयुक्त रूप से बने आर्ट्स टॉपर। जी हां, खगड़िया निवासी और आर लाल कॉलेज के छात्रा मधु भारती और जमुई सिमुलतल्ला के छात्र कैलाश कुमार संयुक्त रूप से आर्ट्स टॉपर आए हैं। खगड़िया निवासी और आर लाल कॉलेज की छात्रा मधु भारती को चार अंक मिले हैं। पिता भूगोल विषय में बापूजी स्मारक मिडिल स्कूल मानसी में टीचर है, वहीं माँ रिभा कुमारी हाउसवाइफ है। बता दें कि मधु की बड़ी बहन कृति भारती 2016 में आर्ट्स में ही बिहार टॉपर रही है। मानसी प्रखंड राजानंद गांव की है। मधु आईएएस बनना चाहती है। दूसरी ओर सुपौल जिले के त्रिवेणीगंज के अतलका बेलाही वार्ड पाँच निवासी और लक्ष्मीनिया में पेट्रोल पंप पर नोजल कर्मी के रूप में काम करने वाले उपेंद्र मंडल के पुत्र कैलाश कुमार ने इंटर की परीक्षा में आर्ट्स संकाय में चार नंबर लाकर संयुक्त रूप से टॉप किया है। कैलाश आगे आईएएस बनना चाहते हैं, लेकिन उनकी गरीबी उसके लक्ष्य के बीच आ रही है। उपेंद्र मंडल ने बताया कि बेटे के बेहतर प्रदर्शन से वह काफी खुश है। उसे आगे पढ़ाने के लिए दिन रात मेहनत करेंगे, लेकिन उन्हें डर है कि उनकी गरीबी कैलाश के मनोबल को कहीं कमजोर ना कर दे। उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से अगर कोई मदद मिल जाती तो उन्हें विश्वास है कि कैलाश कुछ अच्छा करके दिखाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटर में सबसे ज्यादा फर्स्ट डिवीजन साइंस और कॉमर्स से, आर्ट्स में सेकंड डिवीजन सबसे ज्यादा। जी हां, बिहार बोर्ड इंटर वार्षिक परीक्षा 2021 की परीक्षा में विज्ञान संकाय में कुल दो लाख चौदह हजार छह सौ संतावन स्टूडेंट प्रथम श्रेणी से, एक लाख अठासी हजार पाँच सौ चौहत्तर स्टूडेंट द्वितीय श्रेणी से तथा आठ हजार छत्तीस स्टूडेंट तृतीय श्रेणी से उत्तीर्ण हुए। वहीं कला संख्या में एक लाख नौ हजार पाँच सौ तीस स्टूडेंट प्रथम श्रेणी से, तीन लाख उनतीस हजार नौ सौ छब्बीस स्टूडेंट द्वितीय श्रेणी से तथा एक लाख सत्ताईस हजार एक सौ चौरानवे स्टूडेंट तृतीय श्रेणी से सफल हुए। वहीं वाणिज्य संकाय में कुल सैंतीस हजार दो सौ अंठावन स्टूडेंट प्रथम श्रेणी से, चौबीस हजार दो सौ बयालीस स्टूडेंट द्वितीय श्रेणी से तथा छः हजार एक सौ छः स्टूडेंट तृतीय श्रेणी से सफल हुए। 30 मार्च से 8 अप्रैल तक पटना और आनंद विहार टर्मिनल के बीच चलेगी परीक्षा स्पेशल ट्रेन। जी हां, पटना और आनंद विहार टर्मिनल के बीच 8 अप्रैल तक रोज परीक्षा स्पेशल ट्रेन चलेगी। एनटीपीसी परीक्षा स्पेशल ट्रेन का परिचालन होने से अभ्यर्थियों के साथ साथ होली पर्व के बाद वापसी यात्रा के लिए यह ट्रेन अतिरिक्त सुविधा प्रदान करेगी। यह ट्रेन पटना से खुलने के बाद Taregana, Jehanabad, Gaya, Anugrah Narayan road, Dehri on Sone, Sasaram, Bhabua road, DDO होते हुए आनंद विहार टर्मिनल के बीच चलाई जाएगी।
दूसरी ओर गया सासाराम के रास्ते भागलपुर से नई दिल्ली के बीच चलेगी होली स्पेशल ट्रेन। जी हां, होली में यात्रियों की सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेल ने भागलपुर से नई दिल्ली के बीच होली स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। यह ट्रेन गया सासाराम के रास्ते भागलपुर से नई दिल्ली के बीच चलाई जाएगी। पूर्व मध्य रेल की ओर से किऊल, गया, नवादा, सासाराम, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पर रुकते हुए ट्रेन भागलपुर से नई दिल्ली के बीच चलेगी। भागलपुर से नई दिल्ली के बीच होली स्पेशल ट्रेन 5 और 12 अप्रैल को चलेगी, जबकि नई दिल्ली से भागलपुर के बीच स्पेशल ट्रेन 6 और 13 अप्रैल को चलाई जाएगी। चमकी बुखार को लेकर अलर्ट हुई नीतीश सरकार, 12 जिले के अधिकारियों को दिया ये टास्क। बिहार के बच्चों को हर साल अपना शिकार बनाने वाले चमकी बुखार बीमारी को लेकर राज्य का स्वास्थ्य विभाग पहले से सजग हो गया है। यह बीमारी हर साल मुजफ्फरपुर और इसके आसपास के 12 जिलों में गर्मियों में अपना प्रकोप दिखाती है। साल 2019 में इसके कारण लगभग 150 बच्चों की मौत हुई थी। ऐसे में सरकार इस साल बच्चों को बचाने के लिए काम कर रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत तीन टीमों के साथ गुरुवार को मुजफ्फरपुर पहुंचे और पूरा दिन जिले में गुजारा। वे खुद फील्ड विजिट के लिए काटी गए, जहां पीएचसी के निरीक्षण के बाद प्रभावित गांव पहुंचे। उन्हें गांव में सरकार द्वारा चलाए जा रहे जागरूकता अभियान और बीमार बच्चों को नजदीकी अस्पताल ले जाने के लिए ट्रांसपोर्ट का जायजा लिया। इसके साथ ही प्रधान सचिव ने सभी जिलों के डीएम को जागरूकता अभियान तेज करने और बीमार होने पर बच्चों को जल्द से जल्द नजदीकी अस्पताल पहुंचाने के निर्देश दिए। बिहार में बढ़ गया बिजली का दाम, होली से पहले लोगों को लगा करंट का झटका। जी हां, बिहार के लोगों को होली पर्व से पहले बढ़ती महंगाई के बीच एक और झटका लगा है। दरअसल विद्युत विनियामक आयोग ने बिहार में 1 अप्रैल से बिजली की नई दरें लागू करने का फैसला किया है। वित्तीय वर्ष 2021-22 में बिजली की दर में जीरो दशमलव तिरसठ फीसदी की बढ़ोतरी की गई है। विद्युत विनियामक आयोग के फैसले के मुताबिक 1 अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक बिजली की नई दरें लागू होगी। Bihar state power transmission company 1403 crore का प्रस्ताव दिया था, जबकि आयोग ने 1130 करोड़ मंजूर किया। आपको बता दें कि दो कंपनी साउथ और north Bihar power distribution company ने बिजली की दर 9 से 10 फीसदी की बढ़ोतरी का प्रस्ताव पहले से ही दे दिया था। बिहार के लोगों को सीएम नीतीश का तोहफा, नेचर सफारी और 8 सीटर रोपवे का किया उद्घाटन। जी हां, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन केंद्र राजगीर में नवनिर्मित 8 सीट वाले रोपवे और नेचर सफारी का उद्घाटन कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया। उन्होंने नेचर सफारी में बने ग्लास ब्रिज का भी मुआयना किया। आपको बता दें कि इस सफारी के camp tree hut, wooden hut, bamboo hut, mud hut house आदि के बनाए जाने से बेहद सुंदर दृश्य हो गया, जिसमें पर्यटक पेइंग गेस्ट बनकर भी इसमें कुछ दिन बिता सकेंगे, जबकि इसमें भी एक छोटा सा बटरफ्लाई पार्क का निर्माण किया जा रहा है।
पंचायतों में सुरक्षा को लेकर लगेगा सीसीटीवी कैमरा, गांवों में पार्क, छठ घाट और खेल मैदानों का होगा निर्माण। बिहार में शहरों के तर्ज पर गांवों में भी सुरक्षा को सख्त बनाने की तैयारी आरंभ हो गई है। साथ ही गांव में भी खेल के मैदान और पार्कों का विकास किया जाएगा। इसके लिए पंचायती राज विभाग ने शुक्रवार को इस आशय का निर्णय लिया है, जिससे राज्य के तेरासी सौ पंचायतों का सौंदर्यकरण होगा। आपको बता दें कि पंचायतों में सुरक्षात्मक दृष्टि से सीसीटीवी कैमरा लगाया जाएगा। इसके साथ ही पंचायतों में खेल का मैदान, छठ घाट, बाल उद्यान व खेल के मैदानों का निर्माण कराया जाएगा। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया कि विभाग ने पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि के खर्च को लेकर शुक्रवार को महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। उन्होंने बताया कि पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा से त्रिस्तरीय पंचायतों को टाइट और अनटाइट फंड के रूप में राशि देने के साथ ही उसके खर्च करने का प्रावधान किया जाता है। होली को लेकर गली मोहल्लों में बाइक सवार पुलिस करेगी गश्ती, हुड़दंगियों को जेल भेजने की तैयारी। जी हां, होली को लेकर बाइक सवार पुलिस गली मोहल्ले की गश्ती करेगी। इसके लिए एसएसपी उपेंद्र कुमार शर्मा ने सभी थाना अध्यक्ष को दिशा निर्देश दिया है। इसके साथ ही अपने अपने क्षेत्र पर निगरानी रखने, शराब तस्करों को पकड़ने को भी कहा है। हुड़दंग करने वाले को जेल भेजने की तैयारी में पुलिस प्रशासन है। सुरक्षा को लेकर दिन व रात दोनों समय गश्ती को तेज करने की जिम्मेवारी भी थाना अध्यक्ष को दे दी गई है। पूरे पटना जिले में सुरक्षा को लेकर बीएमपी के जवान की भी तैनाती की जाएगी। इसके लिए पटना पुलिस के अलावे बीएमपी के तेरह कंपनियों की जगह जगह पर ड्यूटी लगाई जाएगी। बिहार में बढ़ा कोरोना का खौफ, होली से पहले केंद्र सरकार ने जरूरी कदम उठाने का दिया निर्देश। बिहार में इन दिनों कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है, जिसको लेकर राज्य सरकार चिंता जाहिर कर चुकी है। बिहार में इस हफ्ते कोरोना मरीजों की संख्या डेढ़ गुने रफ्तार से बढ़ रही है। होली से पहले ही राज्य में हजारों एक्टिव केस हो चुके हैं। स्थिति को देखते हुए केंद्र सरकार ने बिहार के मुख्य सचिव को पत्र लिखकर होली, सब ए बारात, ईद उल फितर सहित अन्य पर्व त्योहार में जरूरी कदम उठाने का निर्देश दिया है। बिहार समेत देश के अन्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कोरोना की स्थिति को देखते हुए केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने शुक्रवार को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निर्देश जारी किया है। मुजफ्फरपुर में 100 बेड के कैंसर अस्पताल को मंजूरी, एसकेएमसीएच में बनेगा नया बर्न वार्ड। जहां राज्यसभा में केंद्रीय कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन तथा पीएमओ राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया कि परमाणु ऊर्जा विभाग की तरफ से मुजफ्फरपुर में 100 बेड के कैंसर अस्पताल के निर्माण को मंजूरी मिल गई है। इसके निर्माण पर एक सौ अंठानवे करोड़ पंद्रह लाख की लागत आएगी। बिहार सरकार ने इस अस्पताल के लिए दो वर्ष पहले ही श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज के परिसर में मुफ्त पंद्रह एकड़ जमीन उपलब्ध कराई है।
और अंत की बड़ी खबर, दरभंगा ने जीती बिहार क्रिकेट लीग, पटना को तीन विकेट से हराया। जी हां, पटना पायलट्स को तीन विकेट से हराकर दरभंगा डायमंड्स ने शुक्रवार को बिहार क्रिकेट लीग की ट्रॉफी अपने नाम कर ली। राजधानी के ऊर्जा मैदान पर शुक्रवार को खेले गए फाइनल मैच में पटना ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 140 रन बनाए। जवाब में खेलने उतरे दरभंगा ने 19वें ओवर में सात विकेट पर 142 रन बनाकर मैच जीत लिया। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आधुनिक बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।